नमस्कार जी, मेरा नाम Sudhakar dwivedi, आपका मैं हार्दिक स्वागत है। ये जो आपको स्विच दिख रहा है, देखिए जब भी आप बैक गियर लगाते हैं आपकी लाइट में ब्लिंकिंग ऐसा होता है कि हल्की जलती है, बुझती है, जलती बुझती है, तो 100% ये पिन खराब होंगी। ये बैक गियर का है। और सेकंड आपका ये जो तीन वायर का आपको कनेक्शन आया है, ये आपका है speedometer का। ये हेलो सेंसर होता है, ये एक्चुअल में मैग्नेटिक फील्ड पे काम करता है। और ये देखिए, ये यहीं से घूमता है, तो जब ये गिर्रियाँ होती है ना, वो ऐसे घूमती है, तो ये मैग्न कितनी बार मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है उसकी रीडिंग लेता है, आपको दिखाता है। इसीलिए जब आप बैक करते हो तो भी ये दिखाता है स्पीड, और फॉरवर्ड करते हो तो भी दिखाता है, क्योंकि उसे नहीं मालूम है कि आपकी गाड़ी आगे चल रही है कि पीछे चल रही है, क्योंकि सिर्फ वो मैग्नेटिक फील्ड कितना आ रहा है जा रहा है उसको ही रीड करता है। ये मैंने हेलो सेंसर आपको दिखाया आखिर वर्किंग कैसी रहती है। तो ऐसे ही आपका गियर रहता है, ऐसा ये हेलो सेंसर रहता है। तो जब ये व्हील घूमता है तो एक बार ऊपर आता है तो मैग्नेटिक फील्ड बनता है, फिर ये नीचे रहता है तो वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो जाता है, फिर बनता है, फिर चेंज हो जाता है। इसी रीडिंग को वो पढ़ता है और आपके speedometer को भेजता है, फिर इस डाटा को डिजिटल में कन्वर्ट कर दिया जाता है। इसीलिए जब गाड़ी चाहे आगे करो और चाहे पीछे करो, वो सिर्फ आपकी मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है इसी बस को रीड करता है, इसलिए आपको स्पीड दिखाता है।
हेलो सेंसर का यूज कहाँ कहाँ होता है, तो सबसे पहला फर्स्ट स्पीड के लिए होता है, एबीएस में भी होता है, जो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा जब इसकी हिस्ट्री बताऊंगा। और हेलो सेंसर आपकी टाइमिंग के लिए यूज होता है, जैसे क्रैंक सेंसर हो गया, क्रैंक सेंसर में भी आप एक देखेंगे गियर सिस्टम रहता है, तो उसमें भी होता है, वैसे ही क्रैंक शाफ्ट में होता है। तो जितने भी टाइमिंग से रिलेटेड या फिर आपको स्पीड से रिलेटेड सेंसर मिलेंगे हाई कैपेसिटी वाले, उनमें आपको हेलो सेंसर यानी मैग्नेटिक सेंसर का यूज किया जाता है।
तो जब भी आपके में speedometer ना चले ना, तो एक बार ये हेलो सेंसर और ये तीन वायर का कनेक्शन आप जरूर चेक करें।
अब थोड़ा सा आप speedometer का हिस्ट्री जान जाइए। अब क्या है कि पहले क्या होता था, वायरिंग वाला कनेक्शन आता था। मतलब कैसे क्या कि यहाँ से एक वायर पूरी, ये देखिए, ये पूरी ट्रैवल करती थी इस speedometer के अंदर। अब इस speedometer के अंदर क्या होता था कि एक घिर्री लगी रहती थी, वो ऐसे घूमती थी, तो फिर वो कितने चक्कर काट रही है उस हिसाब से स्पीड बढ़ता था और उसी गियर से आपकी speedometer बढ़ते थे कि कितना वो घूम गया। चूंकि एक गियर है वो ऐसे घूमता था और उसमें 45 डिग्री पे कट्स लगे थे और ऐसे घूमता था, उस पर भी 45 पे गियर्स कटे रहते थे। तो क्या है कि शुरुआत में तो ठीक रहता था, लेकिन बार बार चलते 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 कभी कभी हब में प्ले आ जाती थी, तो क्या है धीरे धीरे वो कट जाते थे। तो आप, आपकी स्पीड 80 होगी तो वो 40 ही बताएगा, क्योंकि वो प्रॉपर उसको कनेक्शन नहीं मिलता। दूसरा, इस टायर की एक problem थी कि कुछ दिनों में टूट जाते थे, speedometer उतना सही वर्किंग नहीं करता था। सबसे परफेक्ट वर्किंग है आपके गियर के ऊपर, जो मैंने बोलेरो पे दिखाई है, वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आती। और बोलेरो का जो हेलो सेंसर है वो एक्चुअल में उसी सेंसर के अंदर ही आपको गियर भी मिलता है। मतलब वो जो पूरा पैकेट अगर आप साइड में देखेंगे फोटो में, पूरे पैकेट में एक लंबी सी सुई अंदर की ओर जाती है और वो राउंड करती है, और उसके बगल में एक पैकेट लगा होगा, वो सेंसर है, वो रीड करता है कि एक्चुअल में वर्किंग कैसी कर रही है। बोलेरो का वो हेलो सेंसर उसमें काम करता था। इनमें एक ही problem है होती है, वायरिंग में कनेक्शन में problem आ जाए, आपकी रीडिंग जीरो बताना चालू कर देगी, या फिर सेंसर में कोई problem हो, प्रॉपर रीडिंग ना आती हो, या फिर थोड़ा सा उसमें डिस्टेंस ज़्यादा हो जाए तो प्रॉपर रीडिंग आपकी नहीं बताता है। इसीलिए बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि साहब मेरी गाड़ी 80 पे चलती है, दिखाता मेरे को 40 है, 60 है। मेरे में भी शुरुआत में यही कनेक्शन में problem थी, तो फिर जब मैंने इसे प्रॉपर सेट कराया, क्या होता था कि 80 के ऊपर गाड़ी जाती थी, वो बताता था 30-40, तो फिर हमने सेट कराया तो फिर प्रॉपर बताने लगी। अब बात करते हैं एबीएस वाले कैसे पता करते हैं कि इस टाइप की डिस्क लगी रहती है। आप किसी भी टायर पे देखेंगे तो इस टाइप की आपको एक डिस्क मिलेगी। ये भी सेम हेलो सेंसर पे काम करता था। एबीएस आने से क्या हुआ कि गाड़ी स्किट न करे, मतलब उसका टायर जो है वो जाम न हो, इसके कारण से ये डिस्क लगाने लगे। तो कंपनी को एक और सुझाव आया कि साहब जब हमको स्पीड ही इससे पता करना है कि फिसल रही कि नहीं फिसल रही, तो इसी में हम सेंसर भी लगा दें जो स्पीड का बताता है। तो उन्होंने क्या किया, सेम यही सिस्टम किया, यहाँ पे खाली छोड़ दिया, यहाँ पे भर दिया, यहाँ पे खाली छोड़ दिया, यहाँ पे भर दिया। तो जब भी यहाँ पे आता है कोई सेंसर पे तो मैग्नेटिक फील्ड बनता था, यहाँ पे गायब हो जाता था, यहाँ पे फिर बनता, यहाँ पे फिर गायब हो जाता, ऐसे करके वो स्पीड पता करता था। इससे उनके दो काम हो गए, एक तो स्पीड यही बताता था और दूसरा ये अगर मान लीजिए कहीं पे रुक जाता है, चाहे यहाँ पे या यहाँ पे, ऐसा पता चलता है ईसीयू को कि अब रीडिंग नहीं आ रही, तो वो क्या करता था कि इसके ब्रेक्स को जैसे ही आप लगाते हो उसको छोड़ देता था, तो ये फिर से वो घूमने लगता था, फिर छोड़ता था, फिर टाइमिंग होती है एक सेकंड में कितनी बार ब्रेक लगते और छोड़ते थे, वो मोटर रिवर्स करता था, ब्रेक्स का प्रेशर है उसको थोड़ा सा रिलीज करता था जिससे टायर और घूमता था और लगाता था। इस टाइप से ये वर्किंग करता है। सिंगल चैनल डबल चैनल आपको टू व्हीलर में मिलेंगे। सिंगल चैनल का मतलब एक ही एबीएस पहले ही चक्के में आपको मिलेगा ये डिस्क, बहुत सारी गाड़ियों में अभी भी आता है कि अगला ही, क्योंकि सबसे डेंजरस अगला ही होता है तो अगले में दे दिया जाता था। डबल चैनल में आपको यही जो पट्टी है दूसरे वाले में भी लगेगी, अगर आपके पास है तो एबीएस में देखिएगा। फोर व्हीलर में उन्होंने क्या किया कि इसी, इसी तरीके का मैकेनिज्म चारों में लगा दिया। तो आ, इनसे एक चीज़ और अच्छा होता है कि आपके चारों टायर प्रॉपर काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ऐसे इसमें पता चल जाता है फर्स्ट लॉ न्यूटन्स का कि जो वस्तु जिस है वैसा रहना चाहती है, अगर उसका टायर घूम रहा है तो घूमते रहना चाहता है, और अगर वो खड़ा है तो उसको खड़ा ही रहने का मन पड़ता है। इसीलिए गाड़ी में जब ब्रेक लगाते हैं तो अगर पकड़ लिया तो फिर घूमता जल्दी नहीं है, और अगर वो घूमने लगा तो जल्दी रुकता नहीं। तो इस तरीके से तीन मॉड्यूल आए हैं। इनमें भी वही problem है कि अगर वायरिंग कट जाए तो problem आती है। बाकी ये ज़्यादा रिलायबल है। गियर वाला सबसे ज़्यादा रिलायबल है क्योंकि उसमें आपको एक ही सेंसर एक ही का ज़रूरत पड़ता है। यहाँ पे आपको गाड़ी में सिंगल है तो सिंगल का यूज करना पड़ता है। ये सस्ते आते हैं, हाँ फर्स्ट टाइम ये महंगे रहते हैं पर आपकी लाइफ इनकी ज़्यादा रहती है। वहीं पे जो वायर वाले कनेक्शन आते हैं, घिर्री वाले, तो उनकी इनिशियल कॉस्ट कम रहती है लेकिन लॉन्ग टाइम पे वो ज़्यादा कॉस्ट बनाते हैं। तो मेरे ख्याल से मैंने आपको बहुत अच्छा बता दिया होगा, अगर आपके समझ में आया होगा, जो इससे आप अगर आप रिलेटेड हों। तो अगर आपको ये video achcha lage हो तो please like subscribe जरूर करें। अगर आपने किया है तो आपका तहे दिल से धन्यवाद। शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। आपका ये video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।